दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। मेरा पीएसओ भाजपा को रिपोर्ट करता है, इंदिरा गांधी की तरह मेरा भी हो सकता है मर्डर। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आरोप लगाया है कि भाजपा उसकी जान के पीछे पड़ी हुई है। उन्होंने दावा है कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की तरह उनकी हत्या हो सकती है। इंदिरा गांधी की हत्या उनके निजी अधिकारी ने की थी। केजरीवाल ने आशंका जताई है कि इंदिरा गांधी की तरह उनका पीएसओ भी उनकी हत्या कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने एक कहा है कि भाजपा एक दिन इंदिरा गांधी की तरह मेरी पीएसओ से ही हत्या करा देगी। मेरे अधिकारी भाजपा को रिपोर्ट करते हैं। उन्होंने कहा है कि भाजपा मेरी जान के पीछे पड़ी हुई है और वह एक ना एक दिन मेरी हत्या जरूर कराएगा। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि मेरी हत्या करा दी जाए और पुलिस कहेगी कि यह एक असंतुष्ट पार्टी कार्यकर्ता है। इसका मतलब क्या हुआ? यदि कोई कार्यकर्ता कैप्टन अमरिंदर सिंह से नाराज है तो क्या वह उसे मार सकता है? यदि कोई भाजपा कार्यकर्ता प्रधानमंत्री मोदी से नाराज है तो क्या उसे मार सकता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इस आरोप पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए दिल्ली पुलिस ने कहा है कि उसकी सुरक्षा इकाई अच्छी तरीके से प्रशिक्षित कर्मियों का पेशेवर समूह है जो पूरी तरीके से उनके कर्तव्य के प्रति प्रतिबद्ध है। दिल्ली के मुख्यमंत्री की सुरक्षा टीमों में तैनात सुरक्षा कर्मी अपने कर्तव्यों के प्रति समान रूप से प्रतिबद्ध हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, एयरटेल अपने ग्राहकों को इस रिचार्ज से दे रहा है चार लाख का बीमा। जी हाँ दोस्तों, दूरसंचार सेवा प्रदान करने वाली प्रमुख कंपनी भारती एयरटेल ने अपने ग्राहकों को मोबाइल फोन रिचार्ज कराने पर चार लाख रुपए का जीवन बीमा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से जीवन बीमा क्षेत्र की company HDFC life insurance से करार किया है। दोनों कंपनियों ने बताया है कि इस करार के तहत दो सौ उनचास रुपए का पहला रिचार्ज कराने वाले ग्राहकों को यह बीमा मिलेगा। इसके लिए ग्राहक को पहले अपने रिचार्ज पर ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा और उसके बाद उस रिचार्ज को रिन्यू करने पर बीमा पॉलिसी भी स्वतः रिन्यू हो जाएगी। उन्होंने कहा है कि अभी बीमा के सिर्फ दो सौ उनचास रुपए के रिचार्ज पर उपलब्ध है। इसके तहत उपभोक्ता रोज दो जीबी डाटा उनको मिलेगा। इसके अतिरिक्त अनलिमिटेड कॉलिंग और 100 एसएमएस प्रतिदिन मिलेगा। इसकी वैधता 28 दिन की होगी। अगला रिचार्ज भी दो सौ उनचास रुपए से कराने पर बीमा पॉलिसी स्वतः ही रिन्यू हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मिर्जापुर में गरजी मायावती, बोली अब नहीं चलेगी गठबंधन में फूट डालो राज करो की नीति। जी हाँ दोस्तों, सातवें चरण के प्रचार चुनाव में आखिरी दिन बसपा अध्यक्ष मायावती ने मिर्जापुर में चुनावी रैली को संबोधित किया। इस दौरान बसपा अध्यक्ष ने भाजपा पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा है कि अब गठबंधन में फूट डालो राज करो की नीति नहीं चलेगी। सपा के साथ गठबंधन को समाजवादी परिवर्तन का महागठबंधन बताते हुए उन्होंने कहा है कि आखिरी चरण के चुनाव में भाजपा चिंतित है, उसकी सरकार जाने वाली है, इसीलिए उन्होंने गठबंधन को कमजोर करने के लिए भ्रम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें उनको सफलता नहीं मिलेगी।
जिससे ये दुखी है। अब गठबंधन में फूट डालो राज करो की नीति नहीं चलेगी। यह लंबा चलने वाला समाजवादी परिवर्तन का महागठबंधन है। हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि अब आखिरी चरण और बेहतर होगा। अब भाजपा परेशान है। इसके चेहरे बता रहे हैं कि भाजपा एंड कंपनी के बुरे दिन 23 मई से आ रहे हैं। इसके बाद योगी ने भी मठ जाने की तैयारी शुरू कर दी है। मायावती ने कहा है कि मोदी ने पिछले लोकसभा चुनाव में गरीब, कमजोर और मध्यम वर्ग के लिए जो वादे किए थे वो तो पूरा कर ही नहीं सके। बड़े बड़े पूंजीपति और धनी सेठ को बचाने के लिए उनकी चौकीदारी करनी पड़ रही है। देश के किसान समस्याओं को लेकर के दुखी हैं। आवारा जानवर को इनको और परेशान किया है। भाजपा सरकार ने भी जातिवाद और पूंजीपति सोच की वजह से गरीबों, दलितों और आदिवासियों की कोई समस्या नहीं सह सका। पूरे देश में दलितों, आदिवासियों और पिछड़ों का आरक्षण कोटा अधूरा है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, बर्बादी की कगार पर पहुंच गया पाकिस्तान, अब पड़ सकती है सेंट्रल बैंक की यह मार। जी हाँ दोस्तों, रुपए में लगातार आ रही गिरावट की वजह से पाकिस्तान बर्बादी की कगार पर पहुंच गया है। एक और बढ़ती महंगाई से लोगों का हाल बेहाल है, वहीं शेयर बाजार में भी निवेशकों को भारी नुकसान हो रहा है। हालत को देखते हुए पाकिस्तान का सेंट्रल बैंक सोमवार को कोई बड़ा ऐलान कर सकता है। माना जा रहा है कि रुपए को संभालने के लिए ब्याज दर के साथ भी कई और बड़े फैसले किए जा सकते हैं। आपको बता दें कि पाकिस्तान के शेयर बाजार में 17 साल की सबसे बड़ी गिरावट देखी जा रही है। केवल दो दिन से ही पाकिस्तान रुपया अमेरिकी डॉलर के मुताबिक तीन रुपया गिर गया। पाकिस्तान के अखबार डॉन के मुताबिक पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक में एक बयान जारी कर कहा गया है कि 10 मई को समाप्त हुए सप्ताह में पाकिस्तान की विदेशी मुद्रा भंडार तेरह दशमलव आठ जीरो अरब करोड़ डॉलर घटकर के आठ दशमलव आठ चार छह अरब डॉलर रह गई है। पिछले साल में पाकिस्तान रुपया का भाव बीस फीसदी से घट चुका है। आपको बता दें कि पाकिस्तान में इस समय महंगाई दर आठ फीसदी तक पहुंच गई है। यहां बिजली, पेट्रोल, डीजल, गैस और ईंधन के दाम आसमान छू रहे हैं। खबरों के अनुसार भारत में बढ़ते तनाव के कारण दूसरे देशों ने भी पाकिस्तान की मदद करने से मना कर दिया है। पाकिस्तान चाहता है कि वह भारत के साथ अच्छे रिश्ते की शुरुआत करे, जिससे कि उसकी गिरती अर्थव्यवस्था बचाई जा सके। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, चंद्रबाबू नायडू की सत्ता साधना, राहुल, शरद, अखिलेश के बाद मायावती से मिले, गिफ्ट में दिया आम। जी हां दोस्तों, आखिरी चुनावी चरण की वोटिंग अभी बाकी है, मतगणना 23 मई को है, लेकिन दिल्ली से लेकर के आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने की सुगबुगाहटें तेज हो गई है। अगले पांच साल तक हिंदुस्तान की सत्ता पर राज कौन करेगा, इससे लेकर के समीकरण जोड़ तोड़ पर जाने लगे हैं। इस पूरी कवायद में आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू एक मध्यस्थ बनकर के उभरे हैं। वह केंद्र में गैर बीजेपी सरकार बनाने के लिए सारे संभावित परिदृश्यों पर विचार कर रहे हैं। इसी सिलसिले में नायडू ने सियासी दिग्गजों के साथ मैराथन बैठकें की। उसमें कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से उनके आवास पर मुलाकात की और संभावित चुनावी परिणामों पर चर्चा की। इसके बाद नायडू राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार और लोकतांत्रिक जनता दल के नेता शरद यादव से भी मिले। चुनाव के बाद परिदृश्य से संभावित समीकरणों की चर्चा की।
विपक्ष की ये सारी कोशिशें इस तथ्य पर आधारित है कि अगर केंद्र नतीजे के बाद मोदी सरकार फिर से स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है तो बिना मौका गंवाए विपक्षी दलों को एकजुट रखा जा सके। इसी कोशिश को आगे बढ़ाते हुए यूपी के चेयरपर्सन सोनिया गांधी ने भी 23 मई के नतीजे के बाद विपक्षी दलों के साथ बैठक बुलाई है। आपको बता दें कि चंद्रबाबू नायडू ने लखनऊ में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मायावती और अखिलेश यादव से मुलाकात की। नायडू ने लखनऊ में सीएम ऑफिस में अखिलेश यादव से मुलाकात की। यूपी के महागठबंधन की अगुवाई कर रहे मायावती और अखिलेश यादव गैर बीजेपी सरकार के गठन में अहम घटक शामिल हो रहे हैं। जी हां दोस्तों, अखिलेश यादव से मुलाकात करने के बाद चंद्रबाबू नायडू बीएसपी अध्यक्ष मायावती से मिले और उन्हें मायावती को आम गिफ्ट भेंट दिया। जी हां दोस्तों, गैर बीजेपी सरकार के गठन के लिए चंद्रबाबू नायडू ने आश्चर्यजनक रूप से अपने कट्टर प्रतिद्वंदी और तेलंगाना के सीएम चंद्रशेखर राव को भी इस महागठबंधन में शामिल करने का न्योता दिया है। टीआरएस की ओर से दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए उन्होंने कहा है कि टीआरएस सहित सभी पार्टियों का गैर बीजेपी महागठबंधन में स्वागत है। दिलचस्प की बात यह है कि तेलंगाना सीएम चंद्रशेखर राव अपने अलग मिशन में व्यस्त हैं। राव एक गैर कांग्रेस और गैर बीजेपी मोर्चा बनाना चाहते हैं। इस सिलसिले में वह डीएमके चीफ स्टालिन से मुलाकात कर चुके हैं। हालांकि स्टालिन ने उन्हें दो टूक कहा है। इस वक्त तीसरे मोर्चे की संभावना नजर आ रही है। इस पर चुनाव नतीजों के बाद ही विचार किया जा सकता है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जियो के इस कदम से छोटे-छोटे किराना स्टोर पर भी किया जा सकेगा डिजिटल भुगतान। जियो सिम के बाद अब आएगा जियो किराना। जी हां दोस्तों, देश में हर जगह रिलायंस जियो का बोलबाला है। जियो हर दिन अपने कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ रहा है। कंपनी अपने यूजर्स को बेहतर सर्विस देने के लिए लगातार प्रयास करती रहती है। कंपनी के टेलीकॉम सेक्टर में कदम रखते ही काफी बदलाव देखने को मिला है। इसी के साथ कंपनी काफी सारी अन्य सर्विसेज को भी यूजर्स तक पहुंचा रही है। इस बार जियो ऑनलाइन खुदरा व्यापार में भी कमाल करने की तैयारी कर रही है। आपको बता दें कि bank of America Merrill Lynch ने अपनी रिपोर्ट में कहा है, रिलायंस जियो के ऑनलाइन खुदरा बाजार में आने से 2023 तक देश में डिजिटल किराना स्टोर की संख्या बढ़कर के लगभग 50 लाख से अधिक हो जाएगी। आज के समय में ऐसे किराना स्टोर की संख्या फिलहाल 15,000 ही है। आंकड़ों की माने तो वर्तमान में देश का खुदरा बाजार लगभग 700 अरब डॉलर तक, जिसमें से 90% हिस्सा असंगठित क्षेत्र में है। आपको बता दें कि असंगठित क्षेत्र में मोहल्लों में स्थित किराना दुकानों आते हैं। इस तरीके के किराना स्टोर डिजिटलीकरण में बढ़ोतरी करने में काम करेगा। जियो विश्व के सबसे बड़े online to offline e commerce platform पर काम कर रही है। वहीं कंपनी मोहल्लों में चलने वाले किराना दुकानों को Jio mobile point of sale के जरिए अपने 4G network से जोड़ने का काम कर रही है। ऐसे में यह सेवा इस्तेमाल उपभोक्ताओं को पेमेंट करने में भी मदद मिलेगी। रिपोर्ट से पता चलता है कि रिलायंस जियो महज तीन हजार रुपए में मोबाइल पॉइंट सेल मशीन दे रही है, जबकि बाकी कंपनियां काफी अधिक कीमत पर मशीन उपलब्ध करा रही है। ऐसे में रिलायंस जियो की टक्कर सीधे स्नैपीज और नुक्कड़ शॉप्स और ग्रेपफ्रूट जैसी कंपनियों से होगी। उम्मीद है कि रिलायंस जियो के आने से दुकानदारों द्वारा अपनाई गई डिजिटलीकरण की नीति मिलेगी। ऐसे में रिलायंस जियो मौजूदा पंद्रह हजार डिजिटल स्टोर को भविष्य में और अधिक बढ़ाने की मदद दे रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत ने की जिहादी आतंकवाद से मुकाबले के लिए श्रीलंका को पूरी समर्थन की पेशकश। जी हाँ दोस्तों, भारत ने जिहादी आतंकवाद के साझा खतरे से निपटने में श्रीलंका को उनके पूरे समर्थन की पेशकश की है। भारत ने ईस्टर संडे के दिन श्रीलंका में हुए सिलसिलेवार बम धमाके में 11 भारतीय सहित करीबन 260 लोगों की मारे जाने के कुछ दिन के बाद इस पड़ोसी देश ने यह पेशकश की है। यहाँ भारतीय उच्चायोग में एक बयान में कहा गया है कि श्रीलंका में भारतीय उच्चायोग तरनजीत सिंह संधू ने कैडी के श्री डालाड मालीगांव या सेक्रेड टूथ रेलिंग मंदिर में दो शीर्ष बौद्ध भिक्षुओं से अपनी हालिया मुकाबले के दौरान मौजूदा सुरक्षा स्थिति की भी चर्चा की है। बयान में कहा गया है कि उच्चायुक्त के महानायक थेरोसो के साथ मौजूद सुरक्षा स्थिति की चर्चा और जिहादी आतंकवाद के साझा खतरे से निपटने में श्रीलंका को भारत के पूर्ण समर्थन की पेशकश की है। बयान में कहा गया है कि महानायक थेरोस को श्रीलंका के प्रति भारत के बेशक और मजबूत समर्थन की तारीफ की है। आपको बता दें कि ईस्टर के मौके पर हुए आतंकी विस्फोट में सैकड़ों लोग मारे गए थे। इस हमले की इस्लामिक स्टेट समूह ने जिम्मेदारी ली थी और उस तस्वीर को भी जारी किया था जिसे कथाकथित हमलावरों को दिखाने के लिए बनाया गया था।